जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, the angle of elevation of the top of tower from a point P, from a point P on the ground is theta. यानी कि एक टावर दिया हुआ है मुझे और एक ग्राउंड पे पॉइंट दिया हुआ है P, और इससे मैंने इसका एंगल देखा तो एंगल मुझे दिया हुआ है गिवन थीटा, और जो डिस्टेंस दे रखा है मुझे P से, इसका डिस्टेंस दे रखा है वो 75, और मुझसे पूछा हुआ है ये वाली हाइट पूछा हुआ है इसकी, एच पूछा, what is the height of the tower. But यहाँ मुझे एक बार एक चीज़ और देखिए, ये tan theta is equal to में ट्वेल्व बाई फाइव दे रखा है, यानी कि ये मेरे पास परपेंडिकुलर होगा और ये मेरे पास बेस होगा, यानी कि इसका जो बेस दे रखा है वो कितना दे रखा है मुझे 5 दे रखा है, और ये जो ये मेरे को परपेंडिकुलर दे रखा है वो कितना दे रखा है 12, बट एक्चुअली में ये 5 नहीं है, ये 5 नहीं है 75 है। तो इसको 5 को 75 बनाने के लिए किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 15 से। आप जिससे से मल्टीप्लाई करते हैं उसी से इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो कितना आ जाएगा 180, यानी कि आंसर जो आएगा इस क्वेश्चन का ए होगा। आई होप आप सभी को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।